बहुत धन्यवाद, बहुत आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद और स्वागत करता हूँ। आज जैसा पता चला कि आ, हिंदी भाषी क्षेत्र के हमारे सभी विद्वत जन आ, इस समय इस सेशन में है, तो बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और स्वागत करता हूँ आज की इस मीटिंग में। तो क्योंकि समय को देखते हुए चलेंगे, इस समय आ, एक उदाहरण से इस समय आपके साथ मैं स्टार्ट करना चाहता हूँ। आप इस समय स्लाइड टू को इस समय देख सकते हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं Mount Morgan. It is one of the mounts in the Australia. Australia के क्वींसलैंड में है। uh, मैं इसलिए यह बात कर रहा हूं कि आज के ट्रेनिंग से इसका सरोकार है, इससे मैं ये बातचीत करना चाहता हूं। माउंट मॉर्गन ऑस्ट्रेलिया का एक बहुत ही नामी, बहुत ही नामी ये आपका पर्वत है। और इसके बारे में एक बात मैं पढ़ रहा था हाल में, और मैं ये देख रहा था कि हजारों साल से इस पहाड़ के ऊपर बहुत सारी आदिवासी जनजातियां रहा करती थी। I would like to repeat it, from thousands of years बहुत सारे लोग जो कि ट्राइब्स थे वहां के, इस पहाड़ के ऊपर निवास करते थे। गरीबी के अंदर, सब प्रकार के अभाव के अंदर, सब प्रकार की कमी के अंदर उन्होंने अपना जीवन जिया। उनको नहीं मालूम था कि क्या है, वो पहाड़ में थे। अच्छा, वहां पर ज्यादा खेती हो नहीं सकती थी, भेड़ पालन उनका काम था। And they did not know what is there inside.
Sir Ajit sir, sorry sir to disturb you sir, PPT move नहीं हो रही है, सेकंड स्लाइड शो नहीं हो रही है।
इसको तो मैंने रोक करके रखा है जी।
सेकंड स्लाइड पे कर दीजिए।
अच्छा, सेकंड पर दोबारा आते हैं। अब आगे।
Yes sir, yes sir, it's
Okay okay, तो I would like to start it again. और आप जैसा कि इस समय स्क्रीन में देख सकते हैं, माउंट मॉर्गन लिखा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया क्वींसलैंड। क्वींसलैंड वहां का एक बहुत ही नामी, बहुत ही जाना पहचाना एरिया है। uh, सबसे पहले कहूंगा जितने हमारे हिंदी भाषी हमारे मित्र लोग हैं, हमारे विद्वत जन लोग हैं, सबका स्वागत है। और इस समय माउंट मॉर्गन के बारे में इस समय आपके साथ बातचीत करूंगा। और आप इस समय स्क्रीन में इसको देख सकते हैं, आप इस समय इसको, आप इस समय इसको स्क्रीन में आप इसको देख सकते हैं। वेट वेट राइट। आ, तो इस समय कुछ बातें इसके बारे में आपको बताऊंगा। हजारों सालों से बहुत सारे ट्राइब्स इस पहाड़ के ऊपर रहा करते थे, हजारों सालों से, और बहुत गरीबी, बहुत ही तंगहाली के अंदर, है ना, बहुत ही बदहाली के अंदर, क्योंकि पहाड़ जो था उस पहाड़ के ऊपर खेती तो हो नहीं सकती थी, भेड़ पालन इनका मुख्य पेशा था, तो इनको मालूम नहीं था। But all of a sudden अचानक सरकार को पता चला कि माउंट मॉर्गन जो, जो पहाड़ है उसके नीचे बहुत सारे सोने के भंडार हैं। और जब पता चला सोने का भंडार है तो सरकार ने उस जगह को अधिग्रहित किया, लिया, और लेने के बाद उनको जब उन्होंने कंपेंसेशन दिया, ओवरनाइट ये अरबपति हो गए, ओवरनाइट।
मैं ये कहना चाहता हूं कि ये इसलिए अभाव के अंदर थे, ये इससे गरीबी के अंदर थे, ये इसलिए बदहाली के अंदर थे क्योंकि इनको नहीं मालूम था कि इनके पांव के नीचे क्या है। They just did not know. और आज इसी सवाल को आपके सामने मैं यहाँ पर रखना चाहता हूं। अब वो ये है कि उनको नहीं पता था कि क्या है वहां पर, लेकिन क्या आज सच में हमको पता है कि हमारे पास क्या है? इस समय सामने आप देख सकते हैं,
पूछ लीजिए, नेक्स्ट स्लाइड शो हो रही है।
आ, आप लोग को दिखाई पड़ रहा है?
Next slide.
आप लोग को दिखाई पड़ रहा है सर?
जी सर, देख पा रहे हैं।
Okay okay, right right. तो अगले स्क्रीन में चलते हैं। और यहाँ पर हम देख सकते हैं, मतलब माउंट मॉर्गन का एग्जाम्पल मैंने इसीलिए लिया कि मैंने इसीलिए लिया कि उनके पाँव के नीचे बहुत सारी पॉसिबिलिटी थी। और आज जितने विद्वत शिक्षक लोग हैं, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत, हाथ जोड़ करके नमस्कार करता हूं। और ये बोलना चाहता हूं, ये सामाजिक संचार माध्यम या सोशल मीडिया का माध्यम है। मोबाइल आपके हाथ में है, जो वर्ल्ड का सबसे क्रांतिकारी टूल है, ये परिवर्तन का टूल है। मैं इस समय एक बात आपको कहना चाहता हूं, आप इसके द्वारा दुनिया के अंतिम छोर तक जा सकते हैं, क्योंकि mobile is the broadcaster also. आपके पास रेडियो है, रेडियो से अर्थ अब वो पुराना वाला डब्बा नहीं जो पहले डब्बा हुआ करता था हम लोग के टाइम में। रेडियो ने अपने आप को इस समय ढाला है। आपके पास इंटरनेट है, आपके पास पॉडकास्ट है, so many things are there. नीचे कहावत आप देख रहे होंगे, स्काई is the limit लोग बोलते हैं, लेकिन मैं इसको परिवर्तन करना चाहूंगा, sky is not the limit, लेकिन तथ्य यह है our mind is the limit. हम कहां तक सोच सकते हैं, हमारे सोचने की क्षमता कहां तक है, उस पर सारी बातें डिपेंड करती हैं। So now we are moving on to the next slide. समय को देखते हुए चलेंगे और अगले स्लाइड में इस समय चलेंगे। और यहां पर आप देख रहे हैं what is the e content. E content के बारे में आपको पता होगा। और एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग को इस समय कोई क्वेश्चन आता है, कोई प्रेरणा मिलती है, कोई उत्प्रेरणा मिलती है, अच्छा लगता है, तो जरूर आप लोग बॉक्स में मैसेज करें, मतलब so that we are also encouraged, है ना, हम लोग को भी अच्छा लगेगा। सो माउंट मॉर्गन का एग्जाम्पल देख लीजिएगा। And my dear friends, I would like you to analyse what is there beneath your feet. आपके पांव के नीचे क्या है, आपके चारों ओर क्या है। जब इन संभावनाओं को आप देखते हैं, you will feel that you can explore so many things. आइए आते हैं इस समय, what is e content. E content को अगर हम देखें तो आप सबको पता होगा, ये टेक्स्ट हो सकता है, ये इमेज हो सकता है, ऑडियो हो सकता है, वीडियो हो सकता है। आप लोग को ये मालूम है, इसलिए इसको ज्यादा लंबा नहीं बोलूंगा। आ, ये आपका इंटरेक्टिव कुछ हो सकता है, एनिमेशन हो सकता है, it can be anything else. आइए अब इस समय आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन मेरे सामने इस समय, is radio unpopular? क्या रेडियो अनपॉपुलर है? आप लोग बॉक्स में इस समय मैसेज कर सकते हैं, आपका विचार क्या है, तो मुझको भी अच्छा लगेगा, so that I know that I am being heard. तो क्या रेडियो अलोकप्रिय है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। और इस समय आपको बताना चाहता हूं, रेडियो एट ऑल अलोकप्रिय अब नहीं है। आप ड्राइव कर रहे हैं, आप एफएम सुनते हैं, आजकल पॉडकास्ट है, आप यहाँ पर एक पुराना डब्बा देख रहे होंगे, है ना, माउस यहाँ पर माउस यहाँ पर हॉवर कर रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये पुराना डब्बा नहीं रहा, it has changed itself with course of the time. समय के अनुसार इसने अपने आप को चेंज किया। अलोकप्रिय बिल्कुल नहीं है। आपको लगता होगा कि वीडियो है, सब कुछ है, रेडियो में क्या होगा। आ, हाल में एक मेरा अनुभव था, बड़ा <laughs> बड़ा अजीब सा अनुभव था कि एक दक्षिण भारतीय अभिनेत्री और इतनी खूबसूरत हिंदी बोल रही, मैंने कहा इतना अच्छा, इतनी अच्छी हिंदी कैसे बोल सकती है ना। बाद में इस बात का पता चला everything is on the dubbing market के अंदर है ना। हर जगह इन दिनों ऑडियो का बहुत बड़ा स्कोप है, पॉडकास्ट के थ्रू आप बहुत कुछ कर सकते हैं। आगे अब थोड़ा सा चलते हैं, ये अलोकप्रिय नहीं है। हाल में अभी एक सर्वे हुआ and the findings of the survey is that that 67% of the total population in the cosmopolitan cities, they shape their, I mean, public opinion by listening to the radio. बहुत जल्दी जल्दी चलेंगे, दो तीन बातें आपके सामने इस समय रखना चाहता हूं और आ, ये स्लाइड क्योंकि आपके साथ शेयर हो जाएगी तो सब कुछ मुझको बोलने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर हम देख रहे हैं स्ट्रेंथ्स ऑफ द रेडियो, क्या क्या ताकत है रेडियो के अंदर। एक तो बात है it is more economic, easily it is movable, ये अलाउज मल्टीटास्किंग है ना। अगर मैं टीवी देख रहा हूं तब तो मैं बैठ के यूं ही देखता रहूंगा, है ना, क्योंकि दिखाई पड़ रहा है, it captivates मी। लेकिन अगर रेडियो है, it allows you the multitasking. आप जॉगिंग कीजिए, आप म्यूजिक सुनिए, आप व्यायाम कीजिए, आप चाहे ड्राइंग रूम में टहलिए, लेकिन रेडियो आपको बांध के नहीं रखता है, ये आपकी कल्पनाओं को ज्यादा उड़ान देता है, है ना। तो रेडियो के बारे में यहाँ पर हम देख रहे हैं। It has, एक छोटी सी बात और बोलूंगा, जो इस समय आपका एनईपी 2020 है, इसका बहुत बड़ा फोकस ये है, the greater focus of the NEP is कि रेडियो के हर संभव माध्यम का इस्तेमाल अधिक से अधिक किया जाए। एनईपी इस बात को बोलती है कि रेडियो का बेटर पॉसिबल, बेस्ट पॉसिबल जितना आप उपयोग कर सकते हैं, इसका उपयोग आप जरूर करें। और आगे चल के उसमें यह भी चाहे ऑल इंडिया रेडियो हो या कम्युनिटी रेडियो हो, कम्युनिटी रेडियो के बारे में बाद में हम लोग बातचीत करेंगे, या कम्युनिटी रेडियो हो या तो आकाशवाणी हो या एफएम हो या पॉडकास्ट हो, दी एनईपी स्ट्रेसेस, बहुत ज्यादा इसका रिकमेंडेशन है कि maximum possible use of radio होना चाहिए एजुकेशन के लिए। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, एक बार I am again आपका अलर्टेड बाय द टाइम. एक क्वेश्चन यहाँ पूछना चाहता हूं, बहुत जल्दी जल्दी चलेंगे and I hope that I will complete. आप ब्रॉडकास्टिंग किसको कहेंगे? What is broadcast? आप इस समय कहना चाहूंगा कि इंग्लिश में संधि विच्छेद नहीं होता है, लेकिन हम यहां पर करके देखेंगे। आप इस समय स्क्रीन में देख सकते हैं ब्रॉड प्लस कास्टिंग, है ना, दो शब्द यहां पर है। ब्रॉड मतलब वेरी वेरी वाइड, है ना, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एरिया, बहुत बड़ा एरिया, और कास्ट मतलब डालना। So when we throw our signal in a very broad area, right. इस समय आपको एक डेमो देना चाहता हूं, इसको इस समय माइक मान लीजिए, है तो अभी मोबाइल, मेरे पास अभी माइक नहीं है। श्रोताओं आपका हार्दिक स्वागत है, मैं हूं आपका दोस्त अजीत होरो।
NCERT द्वारा प्रसारित उमंग कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं इस समय नई दिल्ली से बोल रहा हूँ और मैं इस समय स्क्रीन में देख सकता हूँ कि I have so many messages on the box. मैं इस समय बॉक्स में देख सकता हूँ, कहाँ कहाँ से है। मैं इस समय देख रहा हूँ कि असम से है। Okay, one message is also there from I mean abroad. बहुत जगह जगह से देख रहा हूँ, पंजाब से है, हरियाणा से है, बिहार से है। हमारे बिहार के भाई लोग मैसेज कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ से भी मैसेज है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। तो सुनते रहिए उमंग कार्यक्रम, NCERT द्वारा प्रसारित ये कार्यक्रम मैं विश्वास करता हूं ज्ञान और विज्ञान से भरा हुआ कार्यक्रम है। ओवर, आइए सुनते हैं कार्यक्रम। मैंने क्यों ये ये डेमो मैंने क्यों दिया? I give this demo just for one purpose, और वो ये है कि बहुत ब्रॉड एरिया के अंदर हमारे सिग्नल जा रहे हैं, राइट। आजकल तो ऐप के थ्रू आप वर्ल्ड वाइड देख सकते हैं, लेकिन बहुत ब्रॉड एरिया के अंदर कोई असम में भी सुन रहा है, मैं बोल रहा हूँ दिल्ली से, लेकिन जब बहुत ब्रॉड एरिया के अंदर जो हमारे रेडियो सिग्नल जाते हैं तो that is called basically technically इस समय कहूंगा ब्रॉडकास्टिंग। ओके, इसी का उल्टा एक टर्म है, that is called the narrowcasting. Narrowcasting है यानी जब बहुत शॉर्ट एरिया हो जाता है ना, एफएम आप जानते हैं, आप कम्युनिटी रेडियो भी जानते हैं, तो that is called the narrowcasting. और नैरोकास्टिंग इन दिनों बहुत पॉपुलर हो गई है, है ना। एफएम में हम सुनते हैं, कम्युनिटी रेडियो 15 किलोमीटर का रेडियस होता है, है ना, बट वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं इस समय कुछ बातें, अब क्योंकि समय, okay, I have completely now 10 minutes, चाहूंगा कि नोट्स भी आप लोग ले लें, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा। अब हम मूव कर रहे हैं रेडियो प्रोग्राम के फॉर्मेट के बारे में। कार्यक्रम तो सुनते हैं हम, लेकिन अगर हम बोलें, जब मैं नया नया आया था <laughs> अपना एक एग्जाम्पल इस समय दूंगा। उन्होंने पूछा तो क्या करते हैं आप? मैंने कहा I am the radio producer. 89 की बात है ये, जब मैंने ज्वाइन किया ये आपका NCERT, तो मैंने कहा कि I am the I am the radio radio program producer. तो कहा क्या बनाते हैं? मैंने कहा रेडियो प्रोग्राम बनाते हैं। बोला वो तो ठीक है, रेडियो प्रोग्राम तो बनाते हैं, लेकिन रेडियो प्रोग्राम में क्या बनाते हैं? अब मैंने कहा मैं क्या बनाते हैं सर, ये मेरी समझ से थोड़ी बाहर है। आगे चल के मुझको समझ में आया कि मुझको रेडियो के फॉर्मेट्स के बारे में जानना चाहिए। There are certain formats of the radio program. तो सबसे पहला आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा होगा, सबसे पहला जो फॉर्मेट है वो है रेडियो डॉक्यूमेंट्री। नोट कर सकते हैं इसको। Radio documentary is the first and the foremost I mean format in the radio. लेकिन एक डॉक्यूमेंट्री क्या है? डॉक्यूमेंट्री के बारे में थोड़ी देर के लिए बोलूंगा। हिंदी में कहेंगे तो रेडियो दस्तावेज। डॉक्यूमेंट्री ये शब्द डॉक्यूमेंट से आता है, राइट? डॉक्यूमेंट से आता है। और जब डॉक्यूमेंट से आता है तो उसका अर्थ है कि ये ऑथेंटिसिटी पर या ये फैक्ट पर आधारित होता है। यहां पर आप देख सकते हैं क्या क्या फैक्ट हो सकता है। यहां पर आप देखिए, प्रिंट मटेरियल हो सकता है, right? It can be manuscript, it can be audio, it can be video, it can be letters, it can be diary, it can be inscription, anything. ये बोलना चाहता हूं, जो डॉक्यूमेंट्री है वो हमको काल्पनिक उड़ान की आज्ञा नहीं देता। जो तथ्य हैं उस पर ही हमको अपने कार्यक्रमों को बनाना पड़ेगा। एग्जाम्पल इस समय देता हूं। मान लिया एक कार्यक्रम मुझको बनाना है जलियांवाला बाग पर, और इंस्ट्रक्शन ये है कि मुझको बनाना है डॉक्यूमेंट्री। डॉक्यूमेंट्री कैसे बनेगी?
डॉक्यूमेंट्री ऐसे बनेगी कि मुझको एक काम करना पड़ेगा, I have to go to a deep seated research. Research की आवश्यकता पड़ेगी मुझको, है ना। रिसर्च का मतलब यह है कि मैं मालूम करूँगा कि जलियांवाला बाग जो है ये घटना कहाँ पर घटित हुई। अगर मान लीजिए पंजाब में घटित हुई है ना, तो उसके बारे में मुझको ये देखना पड़ेगा पंजाब का कल्चर क्या था। अगर जलियांवाला बाग की घटना है तो मुझको देखना पड़ेगा कि क्या मुझको कुछ गांधी जी के या किसी और नेता के क्या ऑडियो क्लिप्स क्या मुझको मिल सकते हैं, या क्या उस समय का संगीत मुझको चाहिए होगा। जलियांवाला बाग के अंदर जो फायरिंग हुई तो मैं ए के फोर्टी सेवन तो यूज नहीं कर सकता, उन दिनों ये नहीं था, है ना। आपका थ्री नॉट थ्री था, यूँ करके खींचते थे, यूँ करके डालते थे, है ना। That was actually three not three. उसकी साउंड कैसी थी, मुझको सारी बातों को देखना पड़ेगा। और डॉक्यूमेंट्री के लिए एक बात आपको और बता दूँ, इसको प्रेजेंट करने का तरीका है, यूजुअली दो लोग होते हैं, अगर बहुत अच्छी वॉइस है तो एक आवाज भी चलेगी, एक आवाज भी चलेगी, लेकिन अगर मेल एंड फीमेल हो तो बहुत अच्छा है, और वो बोलते जाएँ और साथ में बैकग्राउंड म्यूजिक उसी समय का हो, ये सारी बातें हो तो डॉक्यूमेंट्री सुनने में बड़ी इंटरेस्टिंग होती है। ये डॉक्यूमेंट्री है। आ, तो डॉक्यूमेंट्री के बारे में आप एक बात को नोट कर सकते हैं, the key verse is that it never allows us to have our own imagination, it is all the time, it is centric, it is centred with the facts, है ना। आप यहाँ पर देख रहे हैं मैन्यूस्क्रिप्ट्स और सारी बातों को आप देख रहे हैं, तो इसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री डिपेंड करती है। आगे चलते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग जगह पर हम आ रहे हैं अभी, और आगे जब हम चलेंगे तो one more thing is there, एक टर्म और है that is called the docu drama, right. Docu drama ये है कि जब मान लीजिए डॉक्यूमेंट्री है ना, डॉक्यूमेंट्री जब बहुत ज्यादा नीरस हो जाए, यार कितनी देर तक बोलता रहेगा, है ना, यही बोल रहा है, यही बोल रहा है, सेम वॉइस, तो टू अवॉइड द मोनोटोनी, हम्म, नीरसता को अवॉइड करने के लिए फिर हमको एक काम करना पड़ता है, हम इसको डॉक्यू ड्रामा बोलते हैं। डॉक्यू ड्रामा मतलब it is based on the fact but at the same time we can create some drama scenes. जब हम ड्रामा बनाते हैं तो वो फिर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। मैं उदाहरण देता हूं, जलियांवाला बाग का ही देता हूं उदाहरण, और उदाहरण इस समय कुछ इस प्रकार से आएगा। बैसाखी का दिन था, भीड़ की भीड़, भीड़ की भीड़, बिल्कुल जलियांवाला बाग की ओर श्रोता वो जलियांवाला बाग की ओर लगातार चली जा रही थी। आपको एक बात बताना चाहता हूं, और वो बात यह है श्रोता कि आप जानते हैं जलियांवाला बाग में मात्र एक गेट था, सिर्फ एक गेट। सारी भीड़ वहाँ से अंदर जा रही थी और वहाँ पर बहुत सारे नेता थे जो कि वहाँ पर भाषण दे रहे थे। और अचानक, अचानक बोल के मैं रुक जाऊँगा, here the sound effect will come, और यहाँ पर से ड्रामा स्टार्ट होता है ना। जैसे यहाँ पर आपका आ गया, जैसे आपका general Dyer, okay, general Dyer का रोल कोई करेगा, गोलियाँ चलने की आवाज आएँगी, सब कुछ आएगा। वो जो ड्रामा होता है इतना मार्मिक होगा, साउंड इफेक्ट के साथ आप अभिभूत हो जाएगा, I guarantee you.
आपको लग रहा होगा मैं कहाँ से बोल रहा हूँ, अगर मौका मिलेगा तो we will talk about the audio editing and recording आपका सॉफ्टवेयर, उसके बारे में भी बात करेंगे। The program can be produced. This is called the docudrama. तो डॉक्यूड्रामा का मतलब क्या हुआ? To avoid the monotony we create certain drama scenes, but all the drama scenes and everything depends on the fact. ये तथ्यों पर ही निर्भर करता है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फॉर्मेट आ रहा है अभी आपके सामने, ये है रेडियो मैगजीन। आ, अगर मुझको कोई इस समय कोई कॉपी मिल जाए, अगर कोई कॉपी मिल जाए या कोई कोई अगर किताब मिल जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। देख लीजिए इस समय, anything anything right. Radio magazine ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये आपका फॉर्मेट है। मैगजीन से क्या समझ में आता है अगर देखेंगे तो आप थोड़ी देर इमेजिन करें, अगर आपके पास कोई आंसर है you can right now input the message to me. आपको इसके द्वारा क्या समझ में आता है? एक, एक मिनट चैट बॉक्स देखते हैं। अच्छा, good good good, thank you very much, thank you very much. आप लोग के कमेंट बहुत अच्छे आ रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं रेडियो सुन रहा हूँ। कुछ और पढ़ दूं, आगे थोड़ा सा देखेंगे कुछ और कमेंट में। It caters to all the variety in one. Good, आपका थैंक यू वेरी मच। आप लगातार इनपुट कर सकते हैं so that I can see the messages also. और अब हम आते हैं इसको radio magazine, very important, very very important my dear friends, and thank you for the messages. आप मैसेजेस को इनपुट कर सकते हैं लगातार तो अच्छा लगेगा। जब हम बोलते हैं रेडियो मैगजीन तो मान लिया अभी मेरे हाथ में ये तो एक रजिस्टर है, इसको मैगजीन मान लीजिए। तो मैं ऐसा देखता हूँ, ओके राइट, हम्म, छप के आ गया। मुझको याद है कि जब स्कूल मैगजीन छप के आती थी तो मैं क्या करता था कि सबसे पहली आदत जो बच्चों की होती है, सूंघ के देखते थे, है ना, आ हा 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 क्या बढ़िया है, है ना, सूंघ करके देख लिया। यहां देखा तो ओके ओके स्कूल बिल्डिंग है, अच्छा है, वेरी गुड वेरी नाइस। आगे देखूं, आगे अगले पेज में देख रहा हूं यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर एडिटोरियल है, ये प्रिंसिपल साहब का है, पढ़ के देखूं थोड़ा सा, हाँ थोड़े से भारी भरकम शब्द हैं, ओके गुड गुड, अच्छा है। आगे चलो, वाह वाह वाह, अगले पेज को तो देख के मजा आ गया। यहाँ पर तो कार्टून है जिसको मैं बहुत ज्यादा लाइक करता हूँ, कार्टून is there. आगे चलूं, आगे चलता हूं तो यहाँ पर दिखाई पड़ता है, यहाँ पर कहानी है, वाह कहानी, अच्छा अच्छा समझ गया समझ गया। उस दिन आपने लिख करके छिपाया था ना मुझसे, राइट, आप बोल रहे थे कि सर मैं कुछ भी लिख रहा हूँ, अच्छा आपने किया सर, ठीक है वेरी गुड। आगे देखते हैं, हाँ, when I see here, oh wonderful, बहुत सुंदर कविता, रॉबर्ट फ्रॉस्ट की कविता। The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep. Wonderful, wonderful. आगे चले, आ <laughs> ये तो बड़ा अच्छा है। यहाँ पर एक लघु नाटिका है। मैंने क्यों थोड़ी देर के आपको डेमो दिया? जैसे जैसे पेज पलटते हैं, हाँ, वैरायटी बदलती जाती है। That is called the radio magazine. और आप लोग शिक्षक लोग हैं, आगे चल के नेक्स्ट सेशन में बातचीत करेंगे कि आप कैसे डिसेमिनेट कर सकते हैं, व्हाट्सएप में ग्रुप कैसे बना सकते हैं, आप यूट्यूब पे चैनल कैसे बना सकते हैं और किस प्रकार से आप डिसेमिनेट करेंगे। तो इस समय एक छोटा सा और आपको एग्जाम्पल दूं मैगजीन फॉर्मेट का। ओके श्रोताओं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। C I T N C R T के उमंग रेडियो कार्यक्रम में मैं आपका दोस्त अजीत होरो आपका स्वागत करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं आज के इस सेशन को ज्वाइन करने के लिए। और लगातार पिछले प्रसारणों में मेरे साथ आपने विमलेश जी को भी सुना होगा और आज आपके साथ बातचीत करना चाहता हूं। तो आइए श्रोताओं, सबसे पहले शुरू करते हैं। आपके सामने प्रस्तुत करूंगा सबसे पहले लुडविग वॉन बीथोवन का एक म्यूजिक रिसाइटल। आपको पता होगा कि वो बहुत अच्छे संगीत के जानकार, मर्मज्ञ और कंपोजर थे, बहुत अच्छे पियानो बजाने वाले और पाश्चात्य संगीत में उनका बहुत बड़ा योगदान है। तो आइए सुनते हैं एक बड़ा खूबसूरत उनका ही म्यूजिक रिसाइटल। लेकिन रुकिएगा, हमारे पास we have so many things to give to you in our store. अभी हम नहीं बताते आपको कि इसके बाद आपको क्या बताएंगे, लेकिन आपको इतना बता दूं, इसके बाद श्रोताओं आपको हम मिलाएंगे एक ऐसी शख्सियत से, हम उनकी आवाज आपको सुनाएंगे और आपको पहचाननी होगी उनकी आवाज। तो आइए सुनते हैं म्यूजिक रिसाइटल। उसके बाद इंतजार कीजिए किसका नाम आप सुनने जा रहे हैं। और उसके बाद जब हम आगे चलेंगे तो एक बड़ी खूबसूरत कविता हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। तो stay tuned and hold on to your breath, drive well, अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराइए, क्योंकि जब आप मुस्कुराते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं। Thank you very much. This is one of the I must say, जैसे जैसे पन्ना पलटते गए है ना, तो शिक्षकों के लिए बात करूंगा। शुरू में आपने मान लिया कोई एक अच्छी रिकॉर्डिंग की, शुरू में आपने कोई कविता रखी, बाद में कोई ड्रामा रखा। बच्चों का छोटा छोटा इंटरव्यू आप जरूर रखें। ऑडियो Resources इसी को कहते हैं। बच्चों के छोटे छोटे इंटरव्यूज, कोई सक्सेस स्टोरी हो सकती है, कोई दिव्यांग बच्चा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अच्छी कविताएं हो सकती है, सब कुछ मिला करके जब when you make it a capsule, I guarantee you my dear friends, आपको लगेगा कि मैंने तो मिरेकल कर दिया है ना। और सच में आप लोग मिरेकल कर सकते हैं। आगे चलते हैं, मेरे पास पांच मिनट और है बस, और समय को देखते हुए, लेकिन बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं। And and we are going to the next. अगला,
It's
uh, अगले में चलते हैं इस समय ये, जी
कर रही है।
हाँ, अगले वाले में चलते हैं इस समय मैगजीन फॉर्मेट। और मैगजीन फॉर्मेट के बाद जब तक ये आता है तब तक मैं बोलता जाता हूँ इस समय। जी हाँ, मैगजीन फॉर्मेट, मैगजीन फॉर्मेट के बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं, song, drama, interview, poem, story, instrumental. और आप लोग तो <laughs> आप लोग तो आवाज के मालिक हैं, है ना, दुनिया दुनिया भर में, है ना, हर जगह लोग आपको जानते हैं, आपने पढ़ाया है लोगों को। मेरी शुभकामना है कि आगे चल के आपकी आवाज ही आपकी पहचान बन जाए। आगे चलते हैं, देखिए this is about the radio magazine. और आगे हम देखते हैं एक दो फॉर्मेट और। This is radio feature. Radio feature का मतलब यह है कि बहुत सारी बातों में से एक बात को उठाना, राइट।
उदाहरण आपको देता हूं, NCERT ने एक किताब छापी है और वो किताब है बहुरूप गांधी। गांधी जी का व्यक्तित्व तो बहुआयामी है, बहुत सारे उनके व्यक्तित्व के बहुत सारे आयाम है, बहुत अच्छे लेखक भी हैं, बहुत अच्छे वक्ता भी हैं, बोलते भी अच्छा हैं, राइट, अच्छा संत भी हैं। आगे चल के देखेंगे बहुत सारा उनके व्यक्तित्व के बहुत सारे लेयर हैं। बहुत सारी बातों में से when I pick up one thing, जैसे बोलते हैं ना, मान लिया कि आ, ये किसी व्यक्ति के बारे में बातचीत कर रहे हैं, नहीं फीचर बड़े अच्छे हैं। अरे भाई फीचर अच्छे हैं इससे क्या मतलब है? नाक को बोल सकते हैं, आंखों को बोल सकते हैं ना, कोई एक चीज, out of so many things when you pick up one thing that is called the feature. We are going to featurise something, है ना, we are going to featurise. एक बात और इस समय देखते हैं मेरे प्रियो, बड़ी खूबसूरत बात इस समय आपके सामने बोलूंगा। फीचर जब आप सोचते हैं, इस समय कहूंगा वो सोचिए जो किसी ने जो किसी ने नहीं सोचा, वो लिखिए जो किसी ने नहीं लिखा है, वो कल्पना कीजिए जो किसी ने कल्पना नहीं की। गांधी जी के बारे में तो साहित्य भरा पड़ा है, क्या इंटरनेट, क्या library, everywhere. Out of so many things आप क्या नया निकाल के लाने वाले हैं? आपके श्रोताओं को, आपके विद्यार्थियों को इस बात का इंतजार रहेगा। So that's wonderful, that's wonderful. Radio magazine, और आगे चलते हैं, आपका बस दो तीन मिनट और, और इसके बाद हम आते हैं रेडियो टॉक, राइट। अगले सेशन में टाइम होगा, हम लोग काफी देर तक बातचीत करेंगे। रेडियो टॉक मतलब होता है कि मैंने किसी को इनवाइट किया, किसी विशेषज्ञ को, सर <laughs> आपका कल मैंने अखबार में एक आर्टिकल देखा, बहुत सुंदर आर्टिकल है, मैं आपको फोन कर रहा हूं इस समय, तो सर आपके साथ मैं चाहता हूं कि हमारे स्टूडियो में आ जाइए। हमारे स्टूडियो में आकर के कल आपने पर्यावरण के बारे में बड़ी अच्छी रेडियो वार्ता दी थी, हम चाहते हैं यदि हमारे भी NCERT के स्टेशन में आ जाएं, हमारे NCERT के स्टूडियो में आ जाएं तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन एक रिक्वेस्ट है सर कि आप अपना जो लेख है वो पहले लिख लें, आप उसको बना लें पहले, और कल मिलते हैं और कल बातचीत के बाद स्क्रिप्ट को फाइनलाइज करते हैं। उसके बाद मैं चाहूंगा कि आपकी, आपका ये जो शोध पत्र है ये हम प्रकाशित करें, यह ब्रॉडकास्ट भी करें। तो thank you very much. तो सर ये है आपका रेडियो टॉक। टॉक मतलब दो लोग बात कर रहे हैं वो नहीं होता है यहाँ पर, don't be mistaken, right. Talk मतलब दो लोग बात कर रहे हैं वो नहीं होता है। टॉक मतलब जो मैं सीधा श्रोताओं से बात कर रहा हूं, जो मैं सीधा श्रोताओं से बात कर रहा हूं। एक और यदि फॉर्मेट में हम आते हैं, this is vox populi, ये आज का लास्ट फॉर्मेट है, वॉक्स पॉपुली। एक मिनट, मुझको थोड़ा सा समय चाहिए, एक मिनट मैसेज देख लें, right, okay, thank you, thank you, thank you so much, बहुत अच्छा, हाथ जोड़ के आप लोग का धन्यवाद। समय की कमी को देखते हुए मैं अभी आगे चलूंगा। जी हाँ, अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, बहुत अच्छा है। Vox populi, a wonderful word, it is a French word, it is a French word. Vox यानी थोड़ा सा पहचानिए क्या क्या जाना पहचाना लगता है। वॉक्स यानी वॉइस, पॉपुली ये आपका पीपल से आता है, इसका मतलब वॉइस ऑफ the people, है ना। जब इलेक्शन होता है तो हम जाते हैं माइक लेकर के, है ना, भीड़ में दौड़ करके, है ना। हाँ बताइए बताइए आपको कैसा लग रहा है, कौन सी पार्टी जीतेगी, महँगाई तो बहुत है ना। इंटरव्यू ले रहे हैं, सबका इंटरव्यू लिया, स्टूडियो में आया, एडिट किया, उसके बाद मैंने एंकरिंग के साथ उसको पेश किया और मैं बोलूँगा आइए अब सुनते हैं, आज तक तो आपने सुना अजीत होरो की आवाज, लेकिन आइए आज अजीत होरो आपको सुना रहे हैं जनता की आवाज, है ना। तो जनता की आवाज वहाँ पर जाएगी, that is called the voice vox populi. बस एक दो मिनट में आपसे विदा लेता हूँ, अगर फुल स्क्रीन दे दो, एक दो मिनट में आपसे विदा लेता हूँ, लेकिन इस समय आपको अच्छा लगेगा। इस
स्क्रीन स्टॉप कर दूँ पीपीटी।
हाँ, इसको स्टॉप कर दे, right. So thank you very much. इस समय एक दो बातें आपको कहूँगा, <laughs> आप लोग को देख के अच्छा लग रहा है, <clears throat> message आप लोग भेजते रहें, लेकिन इस समय ये कहूँगा, when we talk about broadcast, you know, ये आपको कल्पना का बहुत बड़ा मौका देता है, आपकी कल्पना शक्ति को बढ़ाने वाला, क्योंकि जो दिख रहा है वो तो दिख रहा है, राइट, लेकिन जो नहीं दिख रहा है, लोगों की कल्पना शक्ति को मैं कितना स्टिमुलेट कर सकता हूँ। और एक बात बोलना चाहता हूँ, रेडियो के द्वारा हम क्या करते हैं कि हम लोगों को कान से दिखाते हैं, आँख से तो दुनिया देखती देखती है <laughs> आँख से तो दुनिया देखती देखती है, लेकिन कान से दिखाओ तब तो कमाल है। हुँ? आप किसी की कल्पना शक्ति को इतना जागृत कर दो, वो अपने आप को एक्सप्लोर कर ले, तब तो कमाल है, है ना। और आखिरी बात एक बात बोलूँगा, ब्रॉडकास्टिंग का मतलब I am talking to a blind friend. मैं एक दृष्टिहीन मित्र से बात कर रहा हूँ। मेरे बोलने का मतलब क्या है, दृष्टिहीन मित्र मतलब ये हुआ, मैं स्टूडियो में बैठा हूँ, अभी तो जूम के थ्रू हम एक दूसरे को देख सकते हैं, लेकिन ब्रॉडकास्टिंग में एक दूसरे को देख नहीं सकते। मैं श्रोता को देख नहीं सकता, श्रोता मुझको देख नहीं सकता है। That's, that's why I am saying we are talking to a blind friend. लेकिन जब उससे बात करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप बोलेंगे जी आपका तो हंसना दिखता भी नहीं है, दिखता है। एक बार फिर से मोबाइल ही पकड़ा है मैंने, अगले सेशन में माइक लेके आएँगे। आ, एक बड़ा अच्छा कोट है, इसको नोट कर लीजिएगा, ये कोट जीवन भर काम आएगा। बड़ा अच्छा कोट है। मुझको कोई देख नहीं रहा है, ओके, मुझको कोई देख नहीं रहा है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ। बड़ा अच्छा कोट है, if you smile with the microphone, है ये माइक है, if you smile with the microphone world is going to smile with you. अब मैं बोलूँगा आइए शिक्षकों, आइए हम कार्यक्रम सुने, है ना, कितना कितना बोरिंग है, लेकिन लेकिन अगर मैं बोलता हूँ आप सबका हार्दिक स्वागत है मेरे शिक्षक मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन में आने के लिए। अगर मैं स्माइल करके बोल रहा हूँ, आप वहाँ अंडरस्टैंड करेंगे कि मैं स्माइल कर रहा हूँ।
When you smile with the microphone, world is going to smile with you. And when you cry with the microphone, world is going to literally cry with you. तो बहुत बहुत धन्यवाद इस सेशन के लिए। हाथ जोड़ करके आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। टाइम इतना था, अगला सेशन है साढ़े ग्यारह बजे फिर से मिलते हैं, तो तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। अभी आप सुन रहे थे C I E T N C E R T का आपका चहेता कार्यक्रम उमंग, और अब इस उमंग कार्यक्रम में आपका दोस्त, आपका मित्र अजीत होरो आप सबों से आज्ञा चाहता है। नमस्कार।
Thank you so much sir. बहुत ही खूबसूरत इंट्रोडक्शन था ऑडियो का, और ऐसा नहीं है कि ये समाप्त हो गया है, हम अगले सेशन में सर से दोबारा मिलेंगे। आप इस सेशन को और अच्छी तरह से समझेंगे, एंजॉय करेंगे। होपफुली आपकी स्माइल्स बता रही हैं।